किसान भाइयों, जब आप इससे दुनिया भर की फसलों की दाने की जो है ग्रेडिंग करने वाले हैं, उस समय भाई साहब अनाज के साइज के हिसाब से ना आपको एयर सर्कुलेशन घटाने बढ़ाने की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पर कंपनी ने आपको जो है इसके अंदर मल्टीपल एडजस्टमेंट दी हुई है, जो कि भाई साहब आप अपनी फसलों या अनाज के हिसाब से इसके एयर सर्कुलेशन को घटा सकते हो, बढ़ा सकते हो।
उसी के साथ
साथ किसान भाइयों, इसके अंदर आपको जो है भाई साहब पीटीयू चलित के साथ साथ कंपनी जो है दो एचपी की इलेक्ट्रॉनिकल सिंगल फेस के साथ में आने वाली मोटर देती है। मतलब आप इससे भाई साहब लाइट से और उसी के साथ साथ ट्रैक्टर दोनों से जो है आप उसे ऑपरेट कर। साथ ही किसान भाइयों, इस हॉपर के अंदर जो है 35 से 50 किलो तक का ग्रेन जो है यानी कि अनाज जो है आ जाता है।
पाएँगे।
लेकिन उसके बाद भी यदि आप इसको भाई साहब चाहते हैं कि इससे हम दाना ज़्यादा गिराना चाहते हैं, कम गिराना चाहते हैं, तो यहाँ से जो है आप उसकी एडजस्टमेंट ले सकते हैं, जिससे भाई साहब आप इससे दाने की जो रफ्तार है गिरने की वो कम या ज़्यादा अपने हिसाब से एडजस्ट कर ही साथ कंपनी ने भाई साहब इसके अंदर आप देख सकते हैं चार तरह के बड़े छोटे हर तरह के छेद वाले इसके अंदर जो है छन्ने लगाए हुए हैं।
साथ सकते हैं।
तो उसी हिसाब से भाई साहब आप भारत के अंदर आने वाली सभी तरह की फसलों की सफाई, अनाज की ग्रेडिंग इस पंखे से जो है आप कर सकते हैं।
जैसे कि
मध्य प्रदेश के अंदर अभी भाई साहब हमारी धान कटाई का सीजन आ रहा है और हमारे किसान भाइयों को जरूरत है शानदार ग्रेन Grading Machine की। और दोस्तों आज की उसी वीडियो के अंदर जो है हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं स्पेशली भाई साहब Prince कंपनी की तरफ से आने वाला एक ऐसा पंखा जो कि भाई साहब आपकी सभी तरह की दुनिया भर की, मतलब यदि मैं बात करूं ना तो इंडिया के अंदर जितनी तरह की फसल बोई जाती है, जितनी तरह की फसल लगाई जाती है, मूंगफली हो, मक्का हो, मसूर, बटरी, चना, दाल, कुछ भी हो भाई साहब, इस पंखा से आप सब कुछ भाई साहब बेस्ट क्वालिटी के साथ में ग्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर भाई साहब दो तीन मॉडल मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ही वीडियो में। एक तो ये मॉडल आप देख रहे हैं जो कि भाई साहब बिना एलिवेटर वाला मॉडल है, मतलब बिना कन्वेयर बेल्ट वाला। और एक मॉडल हम आपको दिखा रहे हैं जो कि भाई साहब कन्वेयर बेल्ट वाला मॉडल है। उसी के साथ साथ जो किसान भाई कन्वेयर बेल्ट वाला नहीं लेना चाहते, ट्रैक्टर के टायर वाला नहीं चाहिए, तो उनके लिए भाई साहब ये छोटे टायर वाला भी मॉडल है। मतलब आज की इस वीडियो के अंदर ना Prince कंपनी की तरफ से आने वाले हम जो है आपको कंप्लीट तीनों मशीनें दिखाने वाले हैं कि भाई साहब कौन कौन से पंखे आते हैं Prince कंपनी के, कौन सा आपके लिए बेहतर है। तो पूरी वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो में पहली बार है तो वीडियो को लाइक, फॉलो और भाई साहब यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। सबसे पहले बात करेंगे किसान भाइयों, वर्तमान समय में किसानों के पास समय की बढ़ती हुई डिमांड को भाई साहब समय काफी कम हो गया है, तो उसको लेके किसान ने भाई साहब यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है एक मॉडल बनाया हुआ है, कन्वेयर बेल्ट वाला मॉडल, जिसके अंदर किसान भाइयों आप जो है जो अपना अनाज है ग्रेड करने के बाद डायरेक्ट ट्रॉली में गिरा सकते हो। ठीक है, चलिए अब हम इसकी खूबियों के बारे में जानते हैं क्या कैसी चीजें हैं। इसके अंदर आपको जो है multi crop grain grading facility वगैरह देखने के लिए मिल जाती है, मतलब किसी भी तरह की कोई भी फसल हो आप इससे जो है भाई साहब ग्रेड कर सकते हो। यहाँ पर जो है भाई साहब इसके अंदर जो मेन पंखा होने वाला है जिसको भाई साहब विनोविंग फैन बोलते हैं, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं एयर सर्कुलेशन को घटाने या बढ़ाने के लिए कंपनी ने यहाँ पर मल्टीपल एडजस्टमेंट दी हुई है। तो भाई साहब आप अपनी फसल के हिसाब से, क्रॉप के हिसाब से, दाना के साइज के हिसाब से यहाँ से जो है आप एयर के सर्कुलेशन को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, चाहे वो फसल भारत के अंदर किसी भी कोने में बोई जाए या भारत के बाहर की भी फसल हो।
वो फसल की दाने सफाई की सेटिंग, एयर सर्कुलेशन की सेटिंग आप यहाँ से कर पाएंगे, ऊपर नीचे दोनों तरफ दी हुई है। साथ ही साथ किसान भाइयों पीछे की तरफ यदि हम चलें तो यहाँ पर भाई साहब जो इसके कन्वेयर बेल्ट को ऑपरेट करने के लिए जो भी भाई साहब यहाँ पर पुल्ली वगैरह लगी हुई हैं, उन पुल्ली के ऊपर कंपनी ने प्रॉपर भाई साहब आप देख सकते हैं डी कट शेप वाला बेल्ट लगाया हुआ है। उसी के साथ साथ डी कट शेप बेल्ट के साथ में कंपनी ने प्रॉपर प्रोटेक्शन कवर इसके अंदर दिया हुआ है। साथ ही किसान भाइयों अभी तक जितने भी मार्केट के अंदर पंखे आ रहे हैं उसके अंदर भाई साहब आपको झूले की एडजस्टमेंट नहीं मिलेगी, लेकिन भाई साहब Prince कंपनी ने यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नट दिया हुआ है जिससे यदि आप झूले की भी एडजस्टमेंट लेना चाहते हो तो वो आप ले सकते हो। यहाँ पर यदि हम बात करें तो आप इसे भाई ट्रैक्टर से भी चला सकते हो और इलेक्ट्रिसिटी से भी जो है चला सकते हैं। तो पहले हम आपको कन्वेयर बेल्ट वाले मॉडल की जानकारी दे रहे हैं, उसके बाद भाई साहब हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ पर यदि हम बात करें किसान भाइयों छन्नियां वगैरह की, जाल मतलब छन्ने वगैरह की, तो इसके अंदर आप देख रहे हैं किसान भाइयों सबसे बड़े होल वाली जो जाली है वो ऊपर की तरफ लगी है, फिर उसके बाद मीडियम, फिर छोटी और उसके बाद भाई साहब बारीक। तो इस प्रकार से कंपनी ने इसके अंदर चार जाली वाला, चार छन्ने वाला ये जो है भाई साहब हमारा पंखा होने वाला है। इसकी यदि हम बात करें तो भाई साहब चार पंखे वाला जो है हमारा एक ग्रेन ग्रेडिंग मशीन जो है होने वाली है। उसी के साथ साथ इसका जो विनोवर आप देख रहे हैं भाई साहब, इसके अंदर जो हॉपर दिया हुआ है कंपनी ने, काफी बड़ा हॉपर दिया हुआ है, ऑलमोस्ट कहना चाहिए पैंतीस से पचास केजी जो है इसके अंदर भाई साहब माल बड़ी आराम से जो है आने वाला है। और इसके अंदर भी एक स्पेशल फीचर्स आपको देखने के लिए मिलता है किसान भाइयों। ये देखिए भाई साहब, आपको इसके अंदर दाने कितनी मात्रा में गिराना है, कितने मात्रा में ज्यादा दाना गिराना है, कम गिराना है, तो वो चीजें आप यहाँ से एडजस्टमेंट कर सकते हो। और भाई साहब दाना अपने अनुसार जो है कम या ज्यादा आप जो है गिरा सकते हो। साथ ही भाई साहब अब इसके ऊपर हमारा किसान भाई खड़े होकर काम करने वाला है, तो उसके लिए कंपनी ने एक प्लेटफॉर्म भी दिया हुआ है जहां पर भाई साहब एक या दो आदमी बड़े आसानी से इस प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर भाई साहब जो दाना है, जो अनाज है, वो यहाँ से इसके अंदर डाल सकते हैं। और भाई साहब ये देख सकते हैं कंपनी ने भाई साहब एनसीएस मशीन से कटिंग कटिंग लगाई हुई है। मतलब इसके अंदर आप यदि हम बात करें तो भारत की ये जो कंपनी है भाई साहब Prince, ये देख सकते हैं आईएसओ सर्टिफाइड कंपनी है। और सबसे अच्छी बात करें भाई साहब सर्टिफाइड है तो आपको सब्सिडी वगैरह भी देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अंदर आपको दो ऑप्शनल देखने के लिए मिल जाते हैं। एक तो भाई साहब आप ये जो देख रहे हैं दो एचपी मोटर से चलने वाला है, सिंगल फेज की मोटर से जो है चलने वाली है। इसके अंदर कंपनी प्रॉपर भाई साहब क्रॉप कॉपर वाइंडिंग वाली मशीन आपको देती है, मशीन जो है देती है। चलिए और भी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर यदि हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि किसान भाइयों ये जो है भाई साहब Prince हंडीवाल की तरफ agriculture world की तरफ से आती है। मॉडल की यदि हम बात करें तो यहाँ पर पैंतालीस पैंतीस मॉडल होने वाला है। सीरियल नंबर ये है भाई साहब। मैन्युफैक्चरिंग डेट की यदि हम बात करें तो दो हज़ार चौबीस की इसकी मैन्युफैक्चरिंग है।
जो भाई साहब आप इसके फैन की एडजस्टमेंट करने वाले हैं, ठीक है, थोड़ी बहुत यदि आपको एडजस्टमेंट लेनी है तो यहाँ से भी जो है आप इसके हवा के सर्कुलेशन की एडजस्टमेंट वगैरह ले सकते हैं कि यहाँ से जब आपका दाना ग्रेड होके भाई साहब जाने वाला है तो क्या कैसी हवा जो है यहाँ से फैन के माध्यम से आने वाली है। जैसे कि मैंने आपको उस तरफ दिखाया था, हवा जो है भाई साहब आप उस तरफ से सेट कर लेंगे, लेकिन भाई साहब उसको लॉक करने के लिए लॉकिंग मैकेनिज्म कंपनी ने इसके अंदर यहाँ पर दिया हुआ है। थोड़ा बोड़ा जो भाई साहब छन्नों से बच के भी यदि कुछ डंठल फंटल आ जाता है ना तो वो यहाँ से एट दी एंड भाई साहब बाहर होने वाला है। मतलब आखिरी आखिरी सिचुएशन तक में कंपनी ने इतना अच्छा काम इसके अंदर किया है कि कोई चीजें किसान को दिक्कत या परेशानी नहीं हो। आइए मैं आपको उस तरफ से भी दिखा देता हूँ। और भाई साहब इसके अंदर जो ठीहा वगैरह लगाया है कंपनी ने, आप देख सकते हैं काफी अच्छे ठीहा, मतलब जो भाई साहब स्टैंड लगे हुए हैं काफी अच्छे लगे हुए हैं। मैन पुल्ली आप जो देख रहे हैं भाई साहब इसके अंदर आप देख सकते हैं डी कट शेप वाला बेल्ट लगा हुआ है और मैन पुल्ली लगी हुई है, क्योंकि भाई साहब ये जो हमारा मॉडल है ये आप ट्रैक्टर से भी चला सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी से भी जो है आप चला सकते हैं, तो दोनों ऑप्शनल आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। जब आप हवा का सर्कुलेशन यहाँ से सेट करेंगे ना तो उस तरफ का जो लॉकिंग मैकेनिज्म है वो मैं आपको दिखा रहा था, वो आप सेट कर पाएंगे। और इसके अंदर भाई साहब किसी को यदि नॉर्मल टायर चाहिए, गुट्टीदार टायर चाहिए तो गुट्टीदार टायर भी आप जो है ले सकते हैं। उसी के साथ साथ भाई साहब ट्रैक्टर वाले टायर के अंदर भी आप ले सकते हैं। टायर साइज वगैरह की यदि मैं बात कर लूँ भाई साहब इसके अंदर तो आप देख सकते हैं छह सोलह का टायर इसके अंदर जो है कंपनी ने डाल के दिया हुआ है। और यहाँ पर बैरिंग वगैरह आप देख सकते हैं काफी अच्छी क्वालिटी की कंपनी ने दी हुई है। और पॉइंट टू पॉइंट भाई साहब आप ग्रीसिंग ऑयलिंग वगैरह भी जो है इन बैरिंग्स के ऊपर कर सकते हैं। साथ ही किसान भाइयों ये कन्वेयर बेल्ट वाला मॉडल है और इसकी यदि हम क्षमता बताएं कि एक घंटे के अंदर कितने क्विंटल दाना जो है आपका ग्रेड कर देगा, तो भाई साहब ये कन्वेयर बेल्ट वाला जो मॉडल है एक घंटे के अंदर साठ से सत्तर क्विंटल आपका दाना जो अनाज है भाई साहब उसको ग्रेड करने वाला है। इतनी तगड़ी क्षमता के साथ कंपनी ने जो है ये हमारा ग्रेडिंग फैन जो है बनाया हुआ है। उसी के साथ साथ भाई किसी किसान भाई को ऐसा मॉडल चाहिए जिसके अंदर दो टायर हो, या फिर भाई साहब आपको वैसा वाला मॉडल चाहिए जिसके अंदर हम कह सकते हैं कि आपने देखे होंगे प्लास्टिक के फाइबर या लोहे के टायर डले रहते, तो वो मॉडल भी आप जो है ले सकते हैं। अब हम बात कर लें किसान भाइयों इसके अंदर सब्सिडी वगैरह की, तो भाई साहब ये भारत सरकार द्वारा सब्सिडी अप्रूव्ड है, तो आपको भाई साहब जब इनके अंदर सब्सिडी आती है टाइम टू टाइम तो आप सब्सिडी वगैरह के फॉर्म भर सकते हैं। इनके अंदर आपको सब्सिडी वगैरह भी देखने मिल जाती है सभी राज्यों में, ऑल ओवर इंडिया भाई साहब इसके अंदर सब्सिडी आती है। यदि आपको ये लेना है भाई साहब तो आप जो है राजेश ट्रैक्टर एंड कृषि यंत्र जबलपुर मध्य प्रदेश के अंदर विजिट कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर जो है कटंगी बाईपास पर जो है इनकी डीलरशिप है, वहाँ से आप जो है Prince कंपनी की तरफ से आने वाला जो है ये हमारा ग्रेडिंग ग्रैंड मशीन जो है ले सकते हैं। कैसी लगी दोस्तों आज की ये पंखे की वीडियो, कमेंट करके जरूर बताना। और एक चीज मैं आपको बता दूं किसान भाइयों, फीचर्स आपको सभी फैन के अंदर सेम मिलेंगे। कई किसान भाई ये सोच रहे होंगे कि भाई एक ही फैन के बारे में बता दिया, दूसरे के बारे में नहीं बताया, तो फीचर्स आपको सभी फैन के अंदर ऑलमोस्ट सिमिलर मिल जाएंगे। बस आपको उसके अंदर कन्वेयर बेल्ट मिलेगा, इनके अंदर आपको कन्वेयर बेल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी जो फीचर्स है वो आपको ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम देखने के लिए मिल जाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।